Manifesto committee का गठन कर दिया है। कांग्रेस ने 16 सीनियर नेताओं की एक कमेटी बनाई है और इसमें कई लोगों के नाम हैं। आपको बता दें कि 16 सीनियर नेताओं की एक कमेटी बनाई गई है और इनका काम होगा कि ये कांग्रेस की मैनिफेस्टो को तैयार करें। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए घोषणा पत्र ये कमेटी तैयार करेगी और इस कमेटी की कमान pchidambaram को सौंपी गई है। tssinghdev को कमेटी का संयोजक बनाया गया है। pchidambaram को इस कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया है। वहीं छत्तीसगढ़ के पूर्व deputy CM TS Singhdeo manifesto committee के कन्वेनर के तौर पे काम कर रहे हैं और इसके अलावा इस कमेटी में प्रियंका गांधी वाड्रा, कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया समेत कई नेताओं को बड़ी जिम्मेदारी मिली है। इससे कुछ दिन पहले कांग्रेस ने नेशनल अलायंस कमेटी का गठन किया था। इस कमेटी में राजस्थान के पूर्व सीएम अशोक गहलोत और छत्तीसगढ़ के पूर्व सीएम भूपेश बघेल को बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई थी। लोकसभा चुनाव के लिए बनाई गई इस manifesto committee में 16 नेताओं को शामिल किया गया है। इसमें pchidambaram, Siddaramaiah, tssinghdev, Priyanka Gandhi, Anand Sharma, Jairam Ramesh, Shashi Tharoor, Gaikhangam, Gaurav Gogoi, Praveen Chakravarty, Imran Pratapgarhi, के राजू, ओंकार सिंह मारकम, रंजीत रंजन, जिग्नेश मेवाणी और गुरदीप सप्पल को जिम्मेदारी दी गई है। pchidambaram को कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया है, तो वहीं tssinghdev को कन्वेनर की जिम्मेदारी दी गई है। मंगलवार को इंडिया गठबंधन की बैठक से पहले कांग्रेस ने नेशनल अलायंस कमेटी बनाने का फैसला किया था। इस कमेटी में पांच लोगों को अहम जिम्मेदारी सौंपी गई थी। इस पांच सदस्यीय कमेटी में राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, मुकुल वासनिक, सलमान खुर्शीद और मोहन प्रकाश को कन्वेनर की जिम्मेदारी दी गई थी। ये सभी नेता 2024 लोकसभा चुनाव के लिए विपक्षी दलों के साथ मिलकर सीट शेयरिंग के साथ-साथ अन्य मामलों पर चर्चा करेंगे। अब आपको बता दें कि हिंदी पट्टी के तीन राज्यों में मिली हार के बाद कांग्रेस ने 2024 के लोकसभा चुनावों के लिए अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं और हाल ही में कांग्रेस ने 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले पार्टी के लिए संसाधन जुटाने के लिए क्राउड फंडिंग अभियान यानी डोनेट फॉर देश शुरू किया था। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन Kharge ने एक लाख अड़तीस हजार रुपए का चंदा देकर पार्टी के ऑनलाइन क्राउड फंडिंग कार्यक्रम की शुरुआत की थी। मल्लिकार्जुन Kharge ने कांग्रेस समर्थकों से अपील की थी कि वो बेहतर भारत के निर्माण की कोशिशों में अपना सहयोग दें चंदा के तौर पे। Kharge ने इस मौके पर कहा कि ये पहली बार है जब कांग्रेस लोगों के, आ, लोगों को देश के लिए चंदा मांग रही है लोगों से, और उन्होंने ये भी कहा कि यदि आप केवल अमीर लोगों पर निर्भर होकर काम करते हैं तो आपको उनकी नीतियों का पालन करना होगा। महात्मा गांधी ने भी स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जनता से दान लिया था। तो इस तरीके से अब ये देखने वाली बात है कि इस manifesto committee को जो जो ज़िम्मेदारी दी गई है उसे वो कैसे निभाती है, क्योंकि 2024 में बहुत कुछ निर्भर करेगा कि कांग्रेस अपने manifesto में क्या लेकर आती है जिससे कि बीजेपी के आगे वो अपना दावा पेश कर सके और ज़्यादा से ज़्यादा वोटर्स को अपने पक्ष में कर सके।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।